जी भी मंच पर विराजमान है, रेणुका जी मंच पर विराजमान है, दूड़ाराम जी मंच पर विराजमान है, हमारे वरिष्ठ नेता राजस्थान की धरती से आए आदरणीय पब्बा राम जी विराजमान है, जोधपुर से मारवाड़ की धरती से लो पुरुष राम सिंह जी के सुपुत्र परशुराम जी विराजमान है, महासभा के पदाधिकारी, अध्यक्ष पदाधिकारी पूरी महासभा विराजमान है। समस्त सम्मानित मंच, ये कुछ नाम मेरी जुबान पे आए, बाकी जो बच्चे मेरे दिल में समाये सबको इस्तेमाल करते हुए आदमपुर का धन्यवाद करना चाहूंगा। जब जब चौधरी भजनलाल जी का नाम आएगा, इस आदमपुर की 36 बिरादरी के एक एक व्यक्ति का नाम साथ आएगा। हिंदुस्तान की विधानसभाओं में, पूरे हिंदुस्तान में हजारों विधानसभाएं हैं, हजारों विधायक बनते हैं, लेकिन हिंदुस्तान की हजारों विधानसभाओं में ऐसी विधानसभा कोई दूसरी शायद ही मिलेगी जिसने आदमपुर की विधानसभा ने चौधरी भजनलाल जी के उतार चढ़ाव जीवन में सतत साथ दिया और अनेकों उतार चढ़ाव और कठिन समय में परिवार का साथ भी दिया, चाहे माता जसमा जी लड़ी हो, चाहे रेणुका जी लड़ी हो, चाहे चौधरी कुलदीप यहां से लड़े हो, आपने हर कदम पे कठिन से कठिन समय में उनका साथ देने का काम किया है। आज हम चौधरी साहब के चरणों में चरण वंदन करते हैं और साथ में राजस्थान से आके इस आदमपुर की 36 बिरादरी की जनता के चरणों में भी चरण वंदन करते हैं कि आपके साथ को भी हम सलाम करते हैं। एक बार जोरदार तालियां खुद के लिए बजा लीजिए आदमपुर वालों, आपने इतिहास रचा है। और आज राजस्थान, अभी हम लालू प्रसाद जी जो बिहार की, बिहार के लाल लालू प्रसाद जी को सुन रहे थे, उन्होंने Haryana के तीन लालों की विरासत का जिक्र किया और आपका बेटा हरि बिश्नोई भी जिस धरती से आता है, आपके तीनों लालों की वो जन्मस्थली रही है। Haryana छियासठ में बना, Haryana के ये शिल्पकार चौधरी भजनलाल जी Haryana के शिल्पकार, और तीन लालों की ये धरती, देवीलाल जी हो चाहे बंसीलाल जी हो, नोखा से आए हुए तीनों लालों के पुरखे, तो नोखा की प्रत्येक चौपाल पे Haryana की हर बात की चर्चा होती है साथियों। इसलिए हमें कहीं नहीं लगता कि Haryana हमसे दूर है, Haryana का आदमपुर हमसे दूर है, ये छत्तीस बिरादरी का परिवार अपना सा लगता है। चौधरी साहब के साथ मेरा ज्यादा लंबा संपर्क नहीं रहा, क्योंकि छात्र संघ और विश्वविद्यालय की राजनीति से जब हम आए तो लगाव और श्रद्धा तो हमेशा चौधरी साहब के साथ थी।
तिरानवे के चुनाव में चौधरी साहब Haryana राजस्थान में प्रभारी बन के आए। हुक्माराम जी यहाँ विराजमान है। मैं नाइन्थ क्लास में पढ़ता था, नौवीं क्लास में पढ़ता था, हुक्माराम जी ने चुनाव लड़ा और मेरी स्कूल मेरे घर से कोई 10-12 किलोमीटर दूर सी साइकिल लेके जाता था, दो बजे छुट्टी हो जाती थी। लेकिन उस दिन पता चला कि आज चौधरी भजनलाल जी यहाँ मीटिंग करने आने वाले हैं इस क्षेत्र में, तो रात को नौ बजे तक भी घर नहीं गए कि आज चौधरी साहब को सुन के जाना है, देख के जाना है। एक जुनून था, चौधरी के नाम का चमत्कार था। ऐसे महापुरुष चौधरी भजनलाल जी जो Haryana की तेरह वर्षों तक नहीं, जीवन की अंतिम सांस तक Haryana की सेवा करने का काम किया और Haryana की जनता ने भी उनको पलक पावड़े बिछा के मान और सम्मान दिया। आदमपुर ही नहीं, Haryana के दूसरे और छोर से भी, वो दिल्ली के पास लगता फरीदाबाद हो, चाहे आपका हृदयस्थल करनाल हो, जहां भी चौधरी साहब गए, चाहे भिवानी में चौधरी कुलदीप गए, जहां भी Haryana के कोने कोने में आपने भेजा, वहां भी छत्तीस बिरादरी की जनता ने सर आंखों पे बिठाने का काम किया। चौधरी साहब से जब विश्वविद्यालय की राजनीति के बाद थोड़ा बहुत संपर्क में आए तो चौधरी साहब का मार्गदर्शन था, नौजवानों विचार अलग हो सकता है, विचारधारा भिन्न हो सकती है, मतभेद हो सकता है, मनभेद नहीं होना चाहिए, क्योंकि किसान कौम से आने वाले लोग हैं और किसान कौम से आने वाला चाहे वो किसी विचार विचारधारा और पार्टी का नेता हो, वो किसान की पीठ पे सीढ़ी लगा के इस विचारधारा मंच पे पहुंचा है, सत्ता में पहुंचा है। उस सीढ़ी को मजबूत करने का काम करना हमेशा दिल में रखना। आज चौधरी दुड़ाराम जी बैठे, पब्बा राम जी बैठे, आपका बिहारी लाल आपके बीच खड़ा। हमारा विचार भले ही अलग हो सकता है, लेकिन हम सबके मन में किसान के प्रति, किसान के हक और हकूक की बात के लिए हमेशा स्थान रहना चाहिए। ये मार्गदर्शन चौधरी साहब का था। और एक समय ऐसा भी आया, परिस्थितियां बदलती है, चौधरी भजनलाल जी, बिहारी लाल, भारतीय जनता पार्टी, ये बीबी वाले एक बार मिल भी गए थे, विचार नजदीक भी आए थे, लेकिन आज परिस्थितियां बदली। चौधरी कुलदीप जी, कह कुलदीप और कह कांग्रेस विचारधारा उधर जुड़ी, लेकिन जहां भी हम रहे चौधरी कुलदीप जी ने आपका नेतृत्व किया छत्तीस बिरादरी का, और निश्चित तौर से आदमपुर वालों आपके संघर्ष में भी कोई कमी नहीं है। लेकिन ऐसा मत समझना कि अमावस की रात का कभी सवेरा नहीं होता। आज अमावस्या का दिन है, अमावस की रात बहुत काली होती है, लेकिन दिन का उजाला अमावस की लंबी रात के बाद होता है तो उसका भी मजा और आनंद निराला होता है। इसलिए मैं समझना कि अमावस की रात 25 बरस लंबी हो गई। अमावस की रात भी अटल जी कहा करते थे, ये अंधेरा छंटेगा, सूरज निकलेगा। इसलिए आप भी सूरज निकलने के इंतजार में पूरी ताकत से लगना, अमावस्या का अंधेरा छटेगा। और 6 अक्टूबर आज चौधरी साहब का जन्मदिन है। माई जड़े तोड़ा पूत जन के दाता के सूर, नहीं तो रहीजे बांधड़ी मत ना गमाजे नूर। ऐसे महान व्यक्ति को जन्म देने वाली मां को भी हम सलाम करते हैं और इस धरती को भी हम सलाम करते हैं। राजस्थान जहां आपका बडेर है, चौधरी साहब कुलदीप जी आपका भी जब बडेर है, उस धरती से हम आपके बीच में आए हैं और हमारा लगाव है, हमारा आस्था है, चौधरी साहब के प्रति श्रद्धा है एक एक व्यक्ति की, 36 बिरादरी के परिवार की। तो पुनः इस धरती पे प्रेरणा स्थल पे आके हम अपना आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं। चौधरी साहब के चरणों में पुष्प अर्पित करके एक प्रेरणा स्थल से प्रेरणा लेके जाएंगे आप सब भी और हम भी, कि चौधरी साहब ने जिस विचार को लेके कहा कि विचार विचारधाराएं अलग हो, लेकिन किसान और ये गरीब मजदूर गरीब को गणेश मान के उसको दिल में जगह दे के हमें आगे बढ़ना है। इस मौके पर आपको ढेर सारी शुभकामनाएं आदमपुर की 36 बिरादरी के परिवार को, चौधरी साहब कुलदीप जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। भारत माता की। चौधरी भजनलाल जी, चौधरी भजनलाल जी, बहुत बहुत धन्यवाद साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी बिहारी लाल जी, आपने बहुत बढ़िया बातचीत चौधरी भजन लाल जी के बारे में विस्तार से बताने का काम किया। अब मैं अग-, अगली कड़ी में चौधरी धर्मपाल मलिक जी को आपके बीच में अगले वक्ता के रूप में बुला करके सम्मानित करने का काम करेंगे। सबको तो ये कर लेंगे ना यार, एक बार मलिक साहब का आएगा बोल लेंगे। नहीं, नहीं, धर्मपाल मलिक जी आपके बीच में मैं आमंत्रित करता हूं, जो चौधरी भजन लाल जी के बहुत बढ़िया विश्वास साथी थे, आए और अपने श्रद्धा के सुमन अर्पित करें।
आज एक महान दिवस पर हरियाणा के कोने-कोने से आए, बल्कि दूसरे प्रदेशों से भी कुछ मुख्य लोग आए हैं। मैं उनका यहाँ हार्दिक स्वागत करता हूँ। चौधरी भजन लाल जी की प्रतिमा के नीचे मैं सिर झुकाकर नमन करता हूं। चौधरी भजन लाल जी साधारण इंसान नहीं थे, वो एक संस्था थे। उनके बारे में कुछ शब्दों में उनके जीवन के बारे में व्याख्या की जाए ये असंभव है। मैं बहुत लंबे अरसे तक उनके साथ रहा। पार्लियामेंट का मेंबर रहते हुए कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट और चौधरी भजन लाल जी मुख्यमंत्री थे। हम बहुत बातें करते थे। पर्ची आ गई है मेरे पास के छोटा करो, लेकिन मैं चौधरी भजन लाल जी को जैसे मैंने कहा वो एक संस्था थे, उनके बारे में तो आप जितना भी बोलते जाओ उतना ही थोड़ा है। जहाँ तक सवाल समाज का है, वो अपने समाज के, बिश्नोई समाज के अपनी आखिरी सांस तक संरक्षक रहे। बिश्नोई समाज खाली Haryana, राजस्थान, पंजाब में ही नहीं बल्कि हर प्रदेश में है, थोड़ा बहुत चाहे कितना ही भी हो। और चौधरी भजन लाल जी को वो भगवान का दर्जा देते हैं। गुरु जम्बेश्वर की मृत्यु के बाद, उनके स्वर्गवास के बाद वो ये मानते हैं कि गुरु जम्बेश्वर तो कृष्ण जी के अवतार थे और चौधरी भजन लाल गुरु जम्बेश्वर के अवतार थे। ये उनका सामाजिक और धार्मिक जीवन का हिस्सा है। जहां तक सवाल उनकी राजनीतिक जीवन की बात है, आपके सामने बहुत साथियों ने अपने विचार दिए हैं, उनके साथ रहे हैं। मैं दो घटना बताना जरूरी समझता हूं। एक यहीं Hisar की है। मैं कांग्रेस का स्टेट प्रेसिडेंट था, उनके साथ था और हजारों लोग यहाँ रेस्ट हाउस में आए हुए थे और एक तरफ से घुसते थे, सारे अधिकारी लोग उनके पीछे बैठे थे और काम सुनते गए और वो फैसला करते गए। बहुत समय हो गया, कई हजार लोगों को निपटाना था, तो डिप्टी कमिश्नर साहब ने चार गिलास मौसमी के जूस के मंगवा लिए, एक चौधरी भजन लाल जी के लिए, एक मेरे लिए और एक डीसी साहब और एसपी साहब के लिए। जो मुझे बाद में पता लगा, इस इलाके के उन्हीं के हलके के एक लंबरदार थे, वो उनका साथ नहीं देते थे। तो लंबरदार ने आके कहा, जी मेरा काम है, देख लो, ये नक्शा है।